नमस्कार, मैं हूं कृष्णा काळदाते और आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel Invest For Tomorrow में। फ्रेंड्स, इसके पहले के वीडियो में हमने देखा था share market का जो बेसिक्स है, share market होता क्या है, उसके सेगमेंट्स क्या है, उसमें जो इंस्ट्रूमेंट ट्रेड होते हैं वो इंस्ट्रूमेंट कौन से है और वो जो चार इंस्ट्रूमेंट है उसके बारे में भी हमने चर्चा करी थी। अभी उसके बाद आपको अगर ट्रेडिंग करना है तो मतलब आपको सब नॉलेज उसमें से मिल गया है या फिर आप अभी एलिजिबल हो गए हो, आपका अकाउंट तो तैयार हो जाएगा। लेकिन जब आप आपका अकाउंट ऑपरेट करने जाओगे तो ऑपरेट करते समय मतलब ट्रेडिंग करते समय कुछ चीज़ों की जानकारी आपके दिमाग में होनी चाहिए या फिर आपको उसकी मालूमात होना ज़रूरी है। वो चीज़ें बस terminolgies है, लेकिन उसकी अहमियत इतनी है, अगर वो आपको पता होगी तो आपका चयन, आपका सिलेक्शन डेफिनेटली अच्छा होगा और आपका कॉन्फिडेंस उसमें दुग-, दु-, उसमें दुगना होगा। तो चलो आज के वीडियो में वही हम देखने वाले हैं कि ऐसी कौन सी चीज़ें हैं, कौन सी छोटी-छोटी मगर मोटी बातें हैं, वो हम इस वीडियो के माध्यम से देखने वाले हैं। तो प्रमोटर, सबसे पहली चीज़ प्रमोटर, ये टर्मिनोलॉजी क्या है? जो कोई बंदा या कोई पर्सन स्टार्ट करता है कंपनी को, उसे प्रमोटर कहते हैं। ये चीज़ आप सबसे पहले ध्यान रखो, क्योंकि कोई भी आपको share लेना है तो उसका प्रमोटर जिसने चालू करी कंपनी वो कौन है आपको मालूम होना चाहिए। दूसरी चीज़, आप जिस ब्रोकर के माध्यम से जा रहे हो वो ब्रोकर होता क्या है? तो ब्रोकर सिंपली थिंग वो क्या करता है कि एक इन्वेस्टर को एक ऐसा प्लेटफॉर्म देता है जिस प्लेटफॉर्म से वो इन्वेस्टर share को बाय कर सकता है या share को सेल कर सकता है। और, और दूसरे एंड पे जो डिपॉजिटरीज काम करती है वो काम जब करती है तो आप डायरेक्ट इन्वेस्टर के साथ वो काम नहीं करती है, तो उसके लिए आपको ब्रोकर की ज़रूरत होती है। तीसरी टर्मिनोलॉजी जो इंपॉर्टेंट है वो है कि इन्वेस्टर्स कौन-कौन से होते हैं। अभी आप और मैं कॉमन पीपल जो है तो उसे हम इन्वेस्टर कहेंगे, लेकिन वो आर आई है। आर आई का मतलब होता है रिटेल इन्वेस्टर, जिनकी इन्वेस्टमेंट छोटी तादाद में होती है। दूसरी जो टाइप के इन्वेस्टर्स होते हैं वो होते हैं H N I, high net worth investors होते हैं, जो कि उनकी नेटवर्थ बड़ी तादाद में होती है, उसके लिए उनकी कैटेगरी अलग बनाई जाती है। तीसरे जो होते हैं तो वो होते हैं डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, मतलब यहाँ के जो इंस्टीट्यूशनल है, जैसे कि बैंक है, फाइनेंशियल कंपनीज है, जैसे एल आई सी बड़ी अपनी इंश्योरेंस कंपनी है, वो लोग जहाँ invest करते हैं और वो जिनको invest, वही वो जो इन्वेस्टर्स होते हैं उनको इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर कहा जाता है डोमेस्टिक के। और दूसरा जो इन्वेस्टर का टाइप होता है उसके बाद में का, वो होता है F I I. F I I को एफ पी एम भी कहा जाता है। मतलब एफ आई आई क्या होता है कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स जो इंडिया के share market में इन्वेस्टमेंट करते हैं। ये टर्मिनोलॉजी जस्ट आपको समझ लेनी है। उसका फेस वैल्यू उसके बाद का टर्म है। फेस वैल्यू क्या कहलाता है कि जो share सर्टिफिकेट पे वो share की जो वैल्यूज वहां पे लिखी गई है इनिशियल को, इनिशियल share जब वो रजिस्टर हो रहा है तब की उसको फेस वैल्यू कहा जाता है। उसके बाद होता है स्टॉक की स्प्लिट वैल्यू। अभी ये अगर आपको बताना है कि कोई स्टॉक दो रुपए में उसकी फेस वैल्यू है और बेचा जाता है, लेकिन कल जाके उसके जो शेयर्स की स्प्लिट हो गई वैल्यू, तो क्या हो गया कि दो रुपए का जो share हो गया उसके दो पार्ट बनाए गए और वो share की कीमत एक की गई। मतलब share का वैल्यू पूरा ओवरऑल तो कम नहीं हुआ है, लेकिन share एक की जगह दो हो गए, वहां पे share का स्प्लिट हुआ है, ये आपको समझना है। एलटीपी क्या होता है? लेटेस्ट ट्रेडेड प्राइस। जब share market में आपको जहां पर दिखता है कि इस share की इतनी प्राइस है, उस share की उतनी प्राइस है, वो इतने से बड़ी है, उतने से कमी है, जो लेकिन लास्ट टाइम का जो दिखता है तो उसे लेटेस्ट ट्रेडेड प्राइस कहा जाता है, एलटीपी कहा जाता है। उसके बाद होता है सबसे अहम, सबसे अहम और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है जिसको कॉन्ट्रैक्ट नोट कहता है। जो कॉन्ट्रैक्ट नोट होती है उसमें आपने कैसे कौन से कीमत पे वो चीज ली है, उस पे आपका ऑर्डर नंबर क्या है, उसकी रिकॉर्ड डेट क्या है, ये चीजें वहां पे लिखी होती है। ट्रेडर ट्रेडिंग करते समय, मतलब इन्वेस्टर इन्वेस्टमेंट करते समय ये चीजें तो वहां मेंशन करता है, लेकिन कौन Invest कर रहा है, कौन ले रहा है, वो दोनों चीजें वहां पे कॉन्ट्रैक्ट नोट पे नहीं होती। ये अगेन आप ध्यान में रखना है। वो आपको गैप अप और गैप डाउन ये दोनों चीजें सीखनी है। अभी सी, सिंपल सिंपल सी चीज है, जैसे कि कोई share की कीमत गैप अप हुई है, मतलब क्या हुई है कि जिसकी कीमत लास्ट टाइम इतनी थी, लेकिन दूसरे दिन, दूसरे दिन आज क्लोजिंग के समय उसकी कीमत सपोज बारह हजार थी, लेकिन दूसरे दिन आपने देखा share market खुलते समय उसकी कीमत बारह हजार से आगे चली गई। share market तो बंद था, फिर आगे चली कैसी गई? तो आफ्टर मार्केट ऑर्डर्स आई है, एएमओ आई है, तो एएमओ में मैं आपको बताऊंगा, तो उस पर गिव अप हुआ, मतलब दूसरे दिन लास्ट दिन की क्यों प्राइस नहीं थी, क्लोजिंग प्राइस आज की ओपनिंग प्राइस क्यों नहीं है? क्योंकि वहां पर जो आफ्टर मार्केट ऑर्डर्स आई है, वो आफ्टर ऑर्डर मार्केट जो वहां पे मार्केट में जो आई है उसकी वजह से share की कीमत आगे चली गई और कल का क्लोजिंग बैलेंस आज का ओपनिंग नहीं रह गया। जो कॉमर्स बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स या फिर सुनने वाले होंगे उनके लिए मेरी दरख्वास्त है कि जैसे अपना opening closing stock opening stock रहता था, लेकिन यहाँ पे वैसा नहीं होता है। उसी वाइस वर्सा गैप डाउन जो होता है तो उसके अपोजिट आप समझ लो, या फिर कोई भी अनचेंज कहेगा, मतलब कोई चेंज नहीं हुआ है तो उसका प्राइस लास्ट का जो था, क्लोजिंग जो था, वो आज ओपनिंग है, वो समझ लो। बोनस share से पता है आपको कि कोई कंपनी आपको डिविडेंड देना चाहती है, लेकिन डिविडेंड के रूप में वो अगर बोनस शेयर्स आपको देती है तो आपको तीनों तीन चीजें ध्यान में रखनी है कि उन्होंने बोनस कब डिक्लेयर किया, that is the bonus declare, allowance कब किया, दूसरी चीज उनका एक्स डिक्लेरेशन डेट कौन सी है, और तीसरी जो होती है तो वो फाइनल डेट जहाँ पे वो डिसबर्स करते हैं। तो आपको अगर अनाउंसमेंट किया है उन्होंने डिविडेंड का और तब जाके आप उस share कंपनी के लेते हो तो वो आपके लिए फ़ायदेमंद है, क्योंकि जब भी वो देंगे आगे तो आपके पास share होंगे, वो बोनस share कहलाएंगे और आपको बोनस share भी उसमें मिलेंगे। तो ये तीन जो डेट है आपको ध्यान रखना। इश्यूअर्स कौन होते हैं? जिस जो सी जो देखते हैं कि हमें सिक्योरिटी जो है तो हमें लिस्ट करनी है, उसको इश्यूअर्स कहते हैं कि मार्केट में हमें हमारी सिक्योरिटीज हमारे कंपनी की हमें लिस्ट करनी है। मार्केट का टाइम बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आपने एज यूजुअली देखा है मार्केट खुलता कब है, तो मार्केट सवेरे साढ़े नौ बजे खुलता खुलता है, तो बंद होता है तीन बज के तीस मिनट को। लेकिन फ्रेंड्स ये मार्केट जब खुलता है तो बहुत सारे ऑर्डर्स वहाँ पे आते हैं। इसके लिए जो तुम्हारे और मेरे जैसे इन्वेस्टर्स है उसके लिए प्री मार्केट ओपनिंग सेशन होता है और वो चालू होता है आपका नौ से लेकर सवा नौ तक। इस बीच आपके जो नंबर ऑफ ऑर्डर्स आते हैं उसके बाद वो जो अपनी share market होता है वो उसको मैच करता है, ऑर्डर कितने आए, ऑर्डर कितने आए, जो सेल कितने आए, डिमांड कितने आए, वो देखता है, उसको मैच करता है। उसके बाद नौ बज के पंद्रह मिनट से आगे आप देखेंगे कि मार्केट चालू हो जाता है, तो सीधा तीन बजे साढ़े तीन बजे तक चलता है। तो चार बजे तक वो एक्चुअली खुला होता है, लेकिन वो आगे का जो समय होता है वो दूसरे लोगों के लिए होता है, ब्रोकर्स के लिए होता है। ये हमें समझना है। आफ्टर मार्केट तो हमने ये समझ ली है, ये चीज़ें हैं। दूसरी चीज़, ये सब होने के बाद आपको ये पता करना है कि आज share market का जो जो process है वो पूरा इलेक्ट्रिकल हो गया है। तो फिर वो कैसे काम करता है? पहले जो होता था share market में 1996 के पहले, तो वो share आना, किसने बेचा, किसको बेचा, किसने किस कौन ब्रोकर था, तो फिर वो जाना, उसके process थे और वो राइटिंग में दिया जाता था, तो वो लेंदी process थी। लेकिन जब डिपॉजिटरीज आई, वो डिपॉजिटरी मैं आगे बताऊंगा क्या चीज़ है। तो ये तीन process, इलेक्ट्रिकली तीन process से ये share market का ट्रांजैक्शन जाता है, जिसको पहले ट्रेडिंग होती है, दूसरी clearing होती है, और चौथा जो होता है, तीसरा जो होता है सॉरी, सेटलमेंट होता है। तो सेटलमेंट ये तीन फेज से share market का ट्रांजैक्शन गुजरता है, यह हमें देखना है। तो ये ऑर्डर इलेक्ट्रिकली एग्जीक्यूट होती है, ये आज के share market का सबसे बड़ा फायदा। जैसे कि हम उसके ट्रेडिंग डे कहते हैं, ट्रेडिंग डेट होता है, ट्रेडिंग डेट के बाद दो दिन के बिजनेस ट्रांजैक्शन में वो मतलब टी प्लस टू में वो ट्रांजैक्शन कंप्लीट होता है। तो ये कौन करता है? तो क्लियरिंग कॉर्पोरेशन जो हाउस है, तो एनएससी जो है नेशनल stock exchange के लिए, तो एनएससीसीएल उसका काम देखता है, national security clearing corporation limited उसका काम देखता है। तो दूसरा जो होता है तो आईसीसीएल जो बीएससी के लिए काम करता है, इंडियन clearing कॉर्पोरेशन लिमिटेड। और तीसरा भी अपनी इधर है एमसीसीआईएल, तो मेट्रोपॉलिटन clearing कॉर्पोरेशन जो है ऑफ इंडिया लिमिटेड, वो उसके लिए काम करता है। तो ये चीज़ें बेसिकली क्लियरिंग कॉर्पोरेशन क्या करते हैं, तो जब हम हम जब share लेते हैं या बेचते हैं तो अपना ब्रोकर उनके पास अपना डिटेल भेजता है, कितने शेयर्स लिए, कितने शेयर्स बेचे, तो उसको क्लियरिंग करने में आसानी होती है और वो इमीडिएटली क्लियर करके आगे भेजता है। मतलब इन्वेस्टर देन ब्रोकर, वो एक तो एनएसडीसीएल को भेजता है या फिर सीडीएसएल को भेजता है। वो डिपॉजिटरीज क्या करती है, तो डिपॉजिटरीज अपने share को क्लियर करने का काम, अपना ट्रांजेक्शन फाइनल करने का काम करती है। दोस्तों समरी में मैं इतना ही कहूंगा, ला अंत में मैं इतना ही कहूंगा कि capital market ये कितना ज़बरदस्त और इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इकोनॉमी। तो इकोनॉमी का जो डायनामिक है और जो इकोनॉमी की एफिशिएंसी है बढ़ाने का काम share market करता है, तो दूसरी ओर ये फैसिलिटेट करता है कि internationalisation of economy by linking of the economy और इंडिया और the domestic market to the other market, ये हमें समझ लेना है। दोस्तों ये टेक्निकल चीज़ थी, मैंने आपको इंट्रोडक्शन पार्ट को अभी पूरा किया। ये वीडियो आपका अगर इसलिए पसंद आया हो तो आप इसको लाइक करो, सब्सक्राइब करो और अपने दोस्तों में share करो। इसके बाद मैंने आपको पिछले वीडियो में भी कहा था कि जो चीज़ है जैसे कि share हो, Mutual_fund, जो आज के तादा आज के दुनिया में सबको लगता है कि share में से ज़्यादा मेरे Mutual_fund में इन्वेस्टमेंट होना चाहिए, वो अपना करने का ये इरादा है। तो मैं आपको कहूँगा कि अगले वीडियो में डेफिनेटली इससे भी अच्छी बातें, अच्छी चीज़ें आपसे मैं डिस्कस करूँगा। Thank you.